सबसे पहले आपके मोबाइल में दो अप्लिकेशन पार गूगल मीट और दूसरी पार गूगल क्लास्रूम दोनों अप्लिकेशन को इस्टॉल करने के बाद आपको क्लास्रूम में जाना है जब क्लास्रूम में जाएंगे जैसे मेरे पहले ही बाप उस-पर यहां क्लिक करना है क्लिक करने के बार आपको यहां फिर से क्लिक करना है जब अप यहां क्लिक करेंगे यहां पर क्लिक करना एड अनौधर अकॉंट के बाद यह इस तरह से प्रोसीशिंग करेगा प्रोसीशिंग के लिए वेट करना है इसके बाद आपको यूजर नेम पास्वड मांगेगा यूजर नेम वही होगा जो आपके class teacher आपको दिये होंगे आपको already submitted है आपको जैसे मैं एक बच्चे का यूज करके देखता हूँ इसके बाद विद्यालेस लिखना must है .in क्लिक कीजिएगा नेक्स्ट ये फिर आपसे password मांग रहा है फर्स्ट टाम पास्वड वही होगा जो आपके class teacher आपको दिया होगा दोबारा से password मांगा दोबारा से वही password देंगे जो आपको class teacher ने दिया है नीचे ये जो symbol लिखा रहा है इसको type कीजिए next accept अब आपसे ये नया password बनाने के लिए रहा है बच्चों आपको एक strong password बनाना है जैसे की रोहित at the rate 123 या रोहित.123 ये ही बनाना है आपको अपनी पसंद से कोई भी password बना सकते है ये once time process है इस पर ले लिए strong password बनाईएगा आपका account कुछ इस तरह से दिखेगा उसके बाद यहां टॉप मोस्ट में यह जो प्लेस सिंबल है इस पर क्लिक कीजिए क्लिक करने के बाद जॉइन क्लास जॉइन क्लास के लिए आपको एक code चाहिए वह code आपको subject teacher आपको प्रोवाइड कराएंगे जैसे यह dummy class है इसमें इस बच्चे को आड़ करते हैं आप उपनी क्लास से जोड़ जाएंगे यह code आपको subject जब आपकी meeting हो जब क्लास चल रही हो तो संबंदित क्लास में आपके टॉप मुस्ट पर जहां मिटिंग बटन बंद गया है जब आपको क्लास में आउनलाइन होना हो जब आउनलाइन क्लास चल रही है उस समय जब क्लास स्टार्ट हो जाए उसके बाद आपको यहां क्लिक करना है यह गूगल मीट पर ले आएगा और आप देखेंगे यहां गूगल मीट पर जॉइन मीटिंग बटन आ रहा है जब आप जॉइन मीटिंग करेंगे तो आपकी क्लास क्लास आपकी टीचर ने स्टार्ट कर दी तो आप जॉइन करेंगे यहां से आप डारेक्ट अपने पर्टुकलर क्लास में जॉइन कर जाएंगे